तो आज मैं लेके आगे हैं आपके लिए ऐसा पेस्टाइक जो आज से पहले आपने कभी यूटिव पे नहीं देखा होगा तो इस पैक को कैसे बनाना है इसके क्या क्या बेनिफिक्ट है यह सब हम जा रहेंगे आगे वीडियो में तो वीडियो में सुरू सामतर मेरे साथ बन कि इस पैक को बनाने कि सब्सक्स बहले हम लेंगे भुनिवी हल्दी आप यहां देख सकते हैं यह धियु बना अगर को नहीं बता हैं भुनिवी हल्दी कैसे होती है कैसे बनाना ऐसलिंग का आई बटन पर दे दूंगी मैंने इस पैक को फ्रेश्टिव सिजन को ध्यान में रखके ही बनाया है क्योंकि अब आने वाला है दुगापुजा उसके बाद करवा चौत तिवाली तो स्पेशली करवा चौत में जो लेडिस होती है वो पाला जाके फेशल करवाती है तो आप फेशल जरूर बाहर से करवा और आप चाहे तो इसे गूगल भी कर सकते हैं यह आपको उप्टन मिल जाएगा एमजन पर इसे भी एक चमश ले लिया है मैंने उसके बाद मैं यहां पर दही ले रही हूँ दही आप अपने रिक्वार्मेंट के हिसाब से ले लीजिएगा इसकी कंसिस्टेंसी हमें बहु इसके बाद इसे पंदा से 20 मिट तक छोड़ दिजे जब यह सूख जाए तो इसे हलका सा पानी लगा के सरकुलर मोशन में धीरे-धीरे करते हुए इसे छुडा ले इसके बाद इस पैक को आप लगा सकते हो वीक में तीन बार इससे यह काफी अच्छा रिजल्ट देगा आ अगर आपके skin deeply clean होगी तो आपको oily skin वाली problem नहीं होगी आपको acne pimple की problem नहीं होगी आपको blackheads की problem नहीं होगी इसके बाद हमने मिलाया है चिकसा upton powder जो की बना हुआ है various botanical herbs से इसमें आपको मिल जाता है almond rose petals chandan powder तो यह आपके skin tone को improve करेगा reduce करेगा acne को smooth और सपल बनाएगा आपके skin को glowy बनाएगा आपके skin को इसके बाद हमने इसमें मिलाया है दही दही जो है complexion को improve करेगा और फिर आपके skin को tighten करेगा pores को tighten करेगा skin को brighten करेगा तो मैंने यह face को wash कर लिया है तो आप इसका result जारी कर रहे हैं तो आज से ही यह pack लगाना सुरू करते हैं ताकि आपको best result मिले तो यह था मेरा आज का वीडियो आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो इसे like करना ना भूले मेरे चैनल पे नए है तो चैनल को subscribe कर ले बगल में जो bell icon है उस